कानहा की नगरी मथुरा ब्रंदावन और बरसाने में होली की धूम है कहीं फूलों की होली हो रही है तो कहीं लड्डू मार और कहीं लठ्ठ मार होली का आयोजन हो रहा है देश दुनिया से आये कानहा के भक्त होली के रंगों में सराबोर है मयूर नित और चर्कुला नित का अलोकिक नजारा देख कर सरधालू जूम उठ रहे है जुद लेट के लिए वो सराज में आज हमें लिए और को सराज को माते वाजाने का मुका मिल ला है यह सबसे बड़ा स्वाथ कि है जीवन भर का स्वाथ की यह है अज बहुत बद बनाते हैं अच्छा लोगा चलता रहा है अज बनाते हैं और बर्साने की तो कि यह रही किया है इतने सारे बड़े जोचार की बाते किंती नहीं है तर बहुत लट तो पड़ता ही है और प्रैटिस होगी है पांच-शे साल चेट रहा है यह ज़गाता है और हम बर्साने से आते हैं कानहा की नगरी में होली की धूम सुरू हो चुकी है हर तरब होरियारों की टोली रंगों से सराबोर नजरा रही है तो स्रधालूओं का हुजूम भी कानहा की नगरी में उमड रहा है देश के कोने कोने से आएक कलाकार अपने प्रस्तुतियां दे रहे हैं कहते हैं फाक की आभा ब्रज है तभी तो यहां होने वाली हर होली हर दिन भक्तों को एक नया आनन्द देती है चालीज दिन से तैयारी के रखी है हमने है रोज आना था तूद बादाम गोट गोट के पीते हैं खूल लटियां को तेल पुला गी पिलाते हैं सब्रे हमारे क्वाला कूट टंड बैट लगा के तैयारी के बाद में मेरे हम सखीयों को निमंतर मिलता है प्यारे स्याम सुंदर नन्द गाउं से राधरानी की तकियां को निमंतर देते हैं मंतर के बाद में हम होली को नौता स्वीकार करते हैं उसके बाद में हम आज के दिन परसाने से आते होली कैलने के लिए प्यारे स्याम्चुंदर से प्यारे स्याम्चुंदर पहले हमारे परसाने में गए है होली केलने के लिए तबी हम उनके नमंतर पर हम यहां आए पहले प्यारे स्याम्चुंदर गए थे अपने सकाओं के साथ परसाना नंदगाओं के बाद मतुरा में भी होली का धमाल नजर आ रहा है क्योंकि माना जाता है कि होली की सुरवात दौपर योग में स्रीकृष्ण के हाथों हुई थी और तब से ही ब्रज में होली का बिसेश महत्व है ब्रज में होली की हुलण बसंत पंचमी से सुरू होकर अगले 45 दिनों तक चलती है कहा जाता है कि बरसाना और नंद गाओं होली खेलने के बाद भगवान रंग भरी एक अदसी के दिन मतुरा में होली खेलने आये थे यही वज़े है कि दुनिया भर में मतुरा ब्रंदवन और बरसाने की होली प्रसिद्ध है कानहा और राधारानी के भक्त दुनिया भर से मतुरा पहुँच रहे हैं और कानहा के रंगों के रास में सामिल हो रहे हैं